Sona's creativity channel में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करेंगे, देखिए ये चौकोर टिक्की वाली, ठीक है, toran Patti design, जो कि बहुत ही प्यारी बहुत ही ब्यूटीफुल बन करके कंप्लीट होने वाली। देख सकते हैं आप लोग, ये देखिए हमने ये तीन बना करके अभी कंप्लीट की है, ठीक है। अभी हमें इसकी आउटलाइनिंग करनी है फ्रेंड्स, ठीक है, अभी इसकी आउटलाइनिंग करनी है। और ये देखिए कितना प्यारा पफ बना करके इसको हमने कंप्लीट किया, कितना खूबसूरत लग रहा है, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो बने रहिए वीडियो में एंड तक और देखिए किस तरीके से इसकी आउटलाइनिंग करते हैं। और नेक्स्ट वीडियो इसकी हम पूरी फुल ट्यूटोरियल लेके आएंगे किस तरीके से इसको बनाएंगे। तो देख सकते हैं आप लोग, toran Patti बनाने के लिए इन सबको हम, आप चाहें तो कलरफुल बना सकते हैं या फिर सिंगल कुछ कलर, एक दो कलर से बना सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इसको ज्वाइन करते हुए जाएंगे। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और देखिए किस तरीके से बनाते हैं और किस तरीके से इसकी हम आउटलाइनिंग करते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। ये हमने ले लिया है, ठीक है। इसको यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये देखिए ये हमने धागा लिया है रेड कलर का, ठीक है। आप चाहें तो जिस कलर से आप मतलब बनाना चाहें उस कलर से बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे हम सबसे पहले गांठ लगा लेंगे, जिस तरीके से लगाते हैं आप जैसे लगाते हो लगा लीजिएगा। और इसमें क्रोशिया को डालेंगे, देखिए ऐसे, और धागे को टाइट करेंगे, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं हम इसमें डाल करके ऐसे, जहाँ से आप स्टार्ट करना चाहें वहाँ से स्टार्ट कर लीजिएगा। ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ से हमें सब में ये स्लिप not बनाते हुए जानी है, देखिए इस तरीके से फ्रेंड्स। सब में स्टेप बाय स्टेप जितने चेन दिख रहे हैं ना, सब में आपको हमें इस तरीके से देखिए बनाते हुए जाना है, ठीक है। तो आप ग्रीन से चाहें तो ग्रीन से बना लीजिए, रेड से चाहे तो रेड से बना लीजिए, मतलब जैसा आपका मन हो वैसा आप बना करके कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से इसको हम बनाते हुए जाएंगे, है ना। देखिए बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स। ये देखिए तो सारा हम इस तरीके से इसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। तो दिखाते हैं आपको हम इतना हमने इसे कंप्लीट किया है इस तरीके से। आप अगर आप लोग कमेंट्स करिएगा या फिर बताइएगा तो मैं इसका ना फुल वीडियो लेके आऊँगी, ठीक है। फुल बता दूंगी कि किस तरीके से बनाएंगे। बहुत ही ईजी है, बहुत कम समय में बनने वाला है। कलरफुल आपके पास अगर बची कुची वूल है तो आप बची कुची वूल का यूज़ करके बना सकते हैं, और नहीं तो आपके पास अगर वूल है अच्छा खासा तो आप उससे भी बना करके कंप्लीट कर सकते हैं। देखिए देख सकते हैं आप लोग कितना प्यारा लग रहा है ये, इस तरीके से आउटलाइनिंग हो रही है इसकी। तो फिर यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, हमें टर्न नहीं होना है, कुछ नहीं करना है। फिर यहाँ से यूँ स्टार्ट करेंगे और ऐसे इसको हम बनाते हुए चले जाएंगे। देखिए इस तरीके से बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल और बहुत ही प्यारा बन करके ये कंप्लीट होगा। देख रहे हैं वाइट में रेड कलर कितना प्यारा लग रहा है। तो इसको हम कंप्लीट करके दिखाते हैं आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको बना करके कंप्लीट कर लिया, देख सकते हैं आप लोग।
सेम इसी की तरह, ठीक है, इसकी भी आउटलाइनिंग करेंगे, इसकी भी आउटलाइनिंग करेंगे, तीनों की आउटलाइनिंग कर लेंगे और इस तरीके से ज्वाइंट करके करके हम मतलब इसकी toran Patti बना करके कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से करके फ्रेंड्स बाद में हम आपको बताएंगे किस तरीके से इसको स्टिच करना है आपस में। और आउटलाइनिंग देखिए हमने ये कर लिया है, देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है, है ना। तो आप इसका थालपोस भी बना सकते हैं, तोरण भी बना सकते हैं एंड toran Patti भी बना सकते हैं। तो हम इसका toran Patti भी बनाएंगे। अभी हमें इसमें क्या मतलब आठ नौ दस बनाना पड़ेगा, तब जाके पाँच एक साइड में, पाँच एक साइड में, तब लंबी सी हमारी toran Patti बन करके तैयार होगी। और उसके बाद से फिर इसमें देखेंगे क्या हम बनाएंगे, और वरना फिर अगर ज़्यादा बना लेंगे तो हम इसका थालपोस का डिज़ाइन तैयार करके आपके साथ शेयर करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसी तरीके से इसको भी बनाएंगे। अब जैसे हमारे पास ये रेड है तो रेड में हम कुछ अलग कलर लगाएंगे, जैसे आप वाइट भी लगा सकते हैं, येलो है और येलो में आप ब्लैक भी लगा सकते हैं, तो ब्लैक भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो आपको हम दिखा दें, ये है ना, देखिए, तो यहाँ से आपको हम दिखाते हैं स्टार्ट करके। देखिए फ्रेंड्स, गांठ लगा लीजिएगा सबसे पहले तो, जिस तरीके से आप गांठ लगाते हैं उस तरीके से गांठ लगा लीजिए, ठीक है। और धागे को टाइट कर दीजिए, आपको मैंने पहले ही बता दिया है, तो सेम वही प्रोसेस रहेगा। और थोड़ा सा आपको दिखा दें कि ब्लैक वाले में ये देखिए, ठीक है, टाइट हो गया। और इसमें स्टार्टिंग से यहाँ पे डाल करके और इस धागे को इसमें से निकाल करके ये देखिए, ठीक है। और सारे में स्लिप not, आप चाहें तो एक चेन भी ले सकते हैं, ठीक है। अगर आप कहीं झोल खाने लगे, जैसे कि कहीं कहीं जैसे तिरछा होने लगता है ना कि जैसे एक्यूरेट नहीं बैठता है, तो आप एक एक चेन ले सकते हैं, ठीक है। और वरना आप अगर चाहें तो इस तरीके से डायरेक्ट, दोनों तरीका हमने बता दिया फ्रेंड्स। आप चाहें तो बीच बीच में एक एक चेन ले लीजिएगा, ठीक है, इस तरीके से। और चाहें तो आप स्लिप not ऐसे ही लगाते हुए बनाते हुए चले जाइए। तो अगर बीच में है तो आप एक चेन ले लीजिए और फिर ऐसे करके हुए पूरा इस तरीके से बना लीजिए, देखिए, ठीक है ना। देखिए ब्लैक येलो पे ब्लैक बहुत प्यारा लग रहा है, तो इसको हम कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए हमने इतना कंप्लीट कर दिया, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है रेड येलो और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन, ठीक है। आप हमेशा ये याद रखिएगा ना कि नीचे से पकड़िएगा इस तरीके से, देखिए आपको दिखा दें हम, नीचे से फ्रेंड्स पकड़ के बनाइएगा, नहीं तो बीच में से अगर बनेगा ना तो डिज़ाइन बिगड़ जाएगी। देखिए जैसे ये है ना, तो यहाँ से इस तरीके से बीच में जो है ना, तो जैसे साइड साइड में सब दिखना चाहिए ना कि ये अलग से है और ये वाली पंखुड़ी अलग से है, तो इस तरीके से बनाते हुए चले जाइएगा। देखिए तो बहुत ही प्यारा, बहुत ही देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है येलो का कॉम्बिनेशन ब्लैक कलर पर, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम पूरा कंप्लीट करके और सारा हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। और देखिए आउटलाइनिंग तो हम आज की वीडियो में आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट वाले में आउटलाइनिंग नहीं बताएंगे, केवल इसका फुल ट्यूटोरियल आपको दिखाएंगे, ठीक है। पूरा फुल ट्यूटोरियल आपके साथ शेयर करेंगे फ्रेंड्स। तो <clears throat> video बिल्कुल भी स्किप ना करिएगा और इसको आप देख लीजिए, फिर नेक्स्ट वाले वीडियो के लिए आप लोग तैयार रहिए, वहाँ पे मैं पूरा फुल आपको बता दूंगी किस तरीके से टिकिया को बता बनाएंगे बहुत ही ईजी वे में, ठीक है। तो इसमें आप थालपोज के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, तोरण के लिए भी यूज़ कर सकते हैं एंड गेट पर्दे के डिज़ाइन में भी इसको यूज़ कर सकते हैं बना करके, ठीक है।
डेकोरेट करना आपके ऊपर है, आप चाहें तो फ्लावर बना सकते हैं या सिंपल आप इस तरीके से स्टिच कर सकते हैं। तो अभी मुझे toran Patti के लिए चाहिए ना, तो इसलिए मैं सिंपल इस तरीके से स्टिच कर रही हूँ। बाद में और भी डिज़ाइंस इसमें कर सकते हैं। तो इसको कैंची से काट देंगे, धागे को निकाल देंगे और धागे को पीछे साइड में कर देंगे। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। देखिए देखिए इस तरीके की toran Patti बनाएंगे कलरफुल, तो कितनी प्यारी बन के कंप्लीट होने वाली है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी इसे मैं कंप्लीट करना है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। ठीक है, तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ नया लेकर। और इसी toran Patti का हम इसका फर्स्ट पार्ट, मानिए सेकंड पार्ट हो जा रहा है ना, तो इसका फर्स्ट पार्ट लेके चलेंगे, जिसमें हमने आज आउटलाइनिंग बता दी। नेक्स्ट वाले में पूरा फुल ट्यूटोरियल लेके आएंगे। ठीक है, तो बाय बाय, तब तक के लिए bye bye and take care and thanks for watching.